वेल तो guys welcome back to Los Santos.
बे भाई साहब कल तुझे हमें वेलकम कहना चाहिए बे।
अरे हाँ यार, हफ़्ते के बाद तो हम आए हैं वापस।
अबे हाँ यार shinchan, बात तो तेरी भी ठीक है यार। गाइस आप सभी लोगों को बता दूं कि हम लोग गाइस यहाँ पर बहुत दिनों के बाद वापस आए हैं, मतलब हफ्ते ही हो गया गाइस हमें यहाँ पर लॉस सैंटोस से बाहर रहते हुए। एक्चुअली गाइस बात ये थी कि हम गए हुए थे भाई shinchan की नानी से मिलने।
अरे नानी घर बहुत मज़ा आया गाइस यार, हफ़्ते के लिए मज़े लिए हैं।
तो हाँ यार गाइस shinchan के नानी घर भाई साहब हमें बहुत मजा आया, मतलब इतने दिनों के बाद घर से बाहर गए थे तो मजा तो आना ही था। तो हाँ यार गाइस एक हफ्ता हम वहां पर रह कर आए हैं। एंड अगर आप सब लोग सोच रहे हो कि भाई इतने दिन आप बाहर थे तो घर कौन संभाल रहा था, तो गाइस मैं आपको बता दूं
कि भाई साहब ये कलुए का पुराना दोस्त भाई साहब लमार संभाल रहा था बे, और उसके साथ उसका दोस्त भी था।
हाँ गाइस आप सब लोग ये गाड़ी देख सकते हो भाई, उन्हीं की लग रही है मेरे को। अबे लग क्या रही है, वही गाड़ी है उनकी है गाइस। ये गाइस लमार की गाड़ी है। एंड लमार गाइस अपने एक दोस्त के साथ गाइस मेरे घर में रह रहा था एक हफ्ते के लिए, क्योंकि भाई उसने बोला था कि फ्रैंकलिन अगर तू जा ही रहा है तो भाई हमें घर दे दे, क्योंकि एक्चुअली गाइस लमार जाने वाला अब दूसरी कंट्री थोड़े दिनों के लिए टूर पे, तो उसको भाई स्टे करने के लिए कोई घर चाहिए था यहाँ पर आसपास। तो गाइस उसने मेरा घर चूज किया क्योंकि मैं भी हफ्ते के लिए जा रहा था।
अरे यार फ्रैंकलिन भी आपने एक हफ़्ते के लिए घर लमार को दे दिया और उसके दोस्त को दे दिया यार, अगर हमारे पैसे चोरी हो गए तो?
अबे shinchan भाई लमार मेरा बहुत पुराना दोस्त है, वो ऐसे कभी नहीं करेगा।
बे कलुए जब तू जिंदगी में बड़ा हो जाएगा ना तो तेरे को एक बात पता चलेगी।
क्या बात पता चली है?
कि भाई साहब दोस्त तो ज्यादा काटते हैं।
अबे बस कर भाई, ऐसे ही गाइस यहाँ पर हमारी दोस्ती में भाई खराबी डालने लगा। अबे भाई ये क्या है?
अरे फ्रैंकलिन भैया स्वागत ही केलों से हो रहा है।
ओ तेरी की भाई ये केले वेले कितना कचरा फेंक रखा है ऊपर, अबे वहां पर पड़ा है केला।
अरे फ्रैंकलिन भैया ऐसा लग रहा है जैसे यार घर में बहुत दिनों से पोछा नहीं लगा होता, ना ही झाड़ू।
अबे झाड़ू पोछा तो छोड़ भाई, आंधी वांधी आई थी क्या घर पे? अबे तेरी की गाइस ये कितना कचरा फेंक रखा है भाई, और ये क्या, ओ तेरी की
भाई साहब कल इतना गंदा घर तो मैं नहीं रखता था बे।
अबे लमार यार भाई साहब ये तेरा दोस्त क्या नाम था इसका?
अरे फ्रैंकलिन तू आ गया। अबे जोश उठ बे, फ्रैंकलिन आ गया।
अबे यार धूप में थोड़े मजे तो लेने दे। अबे ओ जोश भैया उठिए जल्दी से, इतना टाइम नहीं है हमारे पास। अरे क्या बात है लमार, तेरा दोस्त इतनी जल्दी वापस आ गया।
अरे इसको एक हफ्ता हो गया था, एक हफ्ते बाद वापस आना था इसने।
अरे एक हफ्ते इतनी जल्दी हो गया यार, पता भी नहीं लगा।
बे भाई साहब पता कैसे चलेगा, कचरे में जो रह रहे हो तुम।
अरे मुझे तो लगता है यार जैसे घर का हाल है उस हिसाब से आपने घड़ी भी तोड़ दी होगी।
अरे नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है फ्रैंकलिन। और भाई कैसा रहा तेरा टूर? मेरा टूर तो भाई बढ़िया था भाई, मैं बहुत मजे लिए यहाँ पर shinchan के नानी घर जाकर। हमने बहुत ही ज्यादा क्रिकेट खेला, फुटबॉल खेली, उसके बाद पार्क में घूमने गए और आइसक्रीम खाई।
अरे फ्रैंकलिन यार बहुत मजे लेकर आया फिर तू।
हाँ मजे लेकर आया था, पर भाई ये तुझे ये थोड़ी बोला था कि भाई मेरे आते हुए घर का हाल ये कर देना।
अरे यार अब सफाई थोड़ी करते यार हम, तुम्हें पता तो है यार जब दो लड़के इकट्ठे हो जाते हैं तो ऐसी चीजें तो हो जाती हैं।
अबे दो दोस्त इकट्ठे हो जाते हैं, अबे कुश्ती कर रहे थे क्या घर पे भाई? और ये देखो भाई नशे में लग रहा है
भाई सब कल गिर गया मैं।
अबे गाइस <laughs> चौप गाइस नीचे गिर चुका है भाई। ये मूवमेंट के लिए गाइस एक लाइक बनता है भाई। करा करा भाई चक्कर खा जाता है कभी कभी।
बे भाई साहब कल तुझे कभी शर्म वरम आएगी क्या हो भाई साहब?
<laughs> अबे गाइस ये पागल हो गया।
मैं भाई साहब कल कभी तेरे साथ ये होगा ना तो तेरे को पता लगेगा भाई साहब कि कैसा लगता है।
अबे ओए इतना साइड में खड़ा होगा फिर से गिर जाएगा इधर।
अरे फ्रैंकलिन भैया यार एक हफ्ते के लिए घर क्या देकर गए, घर कबाड़ा कर दिया है।
अबे भाई साहब सही बात है गाइस, घर का कबाड़ा तो हो चुका है, बट कोई बात नहीं, घर हम साफ कर लेंगे। अब सफाई तो भाई मुझे लगता नहीं भाई मेरे से होगी भी।
अरे यार हम तो नहीं करवाने वाले यार फ्रैंकलिन, क्योंकि यार हम तुझे पता तो यार चले हैं अब दूसरी कंट्री में।
हाँ भाई तू दूसरी कंट्री में जा रहा है और मेरे घर पे कबाड़ा डाल कर जा रहा है। चल कोई बात नहीं भाई, बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया हमारे घर का ख्याल रखने के लिए, जो कि तूने बहुत अच्छा रखा है हमारे जाने के बाद। अरे यार फ्रैंकलिन यार तुम ऐसे भी मत बोलो यार, मैंने और लमार ने सिर्फ और सिर्फ गंद नहीं डाला, हम दोनों तेरे लिए कितना अच्छा गिफ्ट लेकर आए हैं ना, जो तू देखकर चौंक ही जाएगा।
अरे हाँ फ्रैंकलिन तू पक्का खुश हो जाएगा, जो तुझे गुस्सा आ रहा है ना ये सारा का सारा गुस्सा पिघल जाएगा तू अरे हाँ बिल्कुल, सरप्राइज तेरे लिए लेकर आए हैं हम।
सच में। अबे भाई सरप्राइजेस तो गाइस मुझे बहुत पसंद है।
अरे तो अपना सरप्राइज देख लेना, हमारी फ्लाइट अब बहुत ही जल्द एक घंटे में होगी, तो हम चलते हैं फ्रैंकलिन, बाय यार। और हाँ माफ कर देना ये गंदवन डालने के लिए।
अबे भाई कोई बात नहीं यार, ये तो साफ करवा ही लूंगा। अबे एक सेकंड, ये तो बता दे कौन सा सरप्राइज था।
अरे वो तुझे खुद ही पता लग जाएगा यार, अभी के लिए हमें जाने दे। मुझे पता है अगर तूने सरप्राइज देख लिया ना तो तू मुझे जाने भी नहीं देगा, रोने ही लग जाएगा इतना अच्छा सरप्राइज देखकर।
अबे इतना क्या बढ़िया चीज है।
अरे चल चल यार जल्दी आ जा जोश, फ्लाइट कितने बजे है?
अरे एक बजे लगती है भाई हमारी।
अरे चल चल जल्दी से। अरे एक हफ्ता इस घर में रहकर वैसे मजा तो आया ना।
अरे चल गंद तो डाला, पर फिर भी यार इतना मजा तो अपने घर में नहीं आता जितना किसी और के घर में रहकर गंद डालकर वापस घर जाने में आता है।
अरे घर क्या चले हैं, हम तो चले हैं फ्लाइट से दूसरी सिटी।
अबे बहुत मजा आएगा यार।
अरे मजा तो मेरे को भी आएगा, जल्दी से चलते हैं। चले यार, ये फ्रैंकलिन पक्का गिफ्ट देकर खुश हो जाने वाला है।
अबे मैं तो कहता हूँ एकदम खुश हो जाएगा यार, क्या चीज भाई गिफ्ट किया हमने उसको।
अरे यार वो इसका सपना था जो कि आज मैंने पूरा कर दिया।
अरे यार लमार क्या दोस्ती निभाई है यार तूने।
अरे चल चल अब ज्यादा मत बोल, जल्दी से चलते हैं एयरपोर्ट में।
अबे भाई खुद तो चले गए, यहाँ पर हमारे लिए मुसीबत दे गए।
अरे फ्रैंकलिन भैया गिफ्ट कहाँ है यार, गिफ्ट तो दूर दूर तक नहीं दिख रहा।
अबे ऐसे ही बोल के भाग गए होंगे, गिफ्ट विफ्ट नाम की कोई चीज नहीं है यहाँ पे, निकलने के लिए बोल रहे होंगे।
भाई साहब कल मतलब भाई हमारे लिए कोई गिफ्ट नहीं है यार, मेरे को गिफ्ट बहुत पसंद है यार, बस किसी ने दिए नहीं कभी।
<laughs> अबे यार चुप, तेरा भाई दुख मैं समझ सकता हूँ, पर छोड़ यार। अभी के लिए गाइस जो सफाई का काम है वो करना पड़ेगा, या फिर आप सभी लोग कह सकते हो करवाना पड़ेगा।
अरे फ्रैंकलिन भैया यार इतना सारा काम हम तो नहीं करने वाले, देखो तो यार कितना ज्यादा गंद है।
अबे बिल्कुल सही है यार गाइस, ये कुछ चीज़ें तो सीधी विधि कर दी मैंने, बट नहीं भाई इतना ज़्यादा गंद मेरे से ठीक नहीं होगा। तो चलो मैं ऐसा करता हूँ, कुछ काम वाले बंदों को बुला लेता हूँ जो कि सफाई कर देंगे भाई। कुछ पैसा लेकर गाइस सफाई करवा लूँ वो ज़्यादा बेटर है।
एज कंपेयर टू मैं खुद ही सफाई करूँ। कितना था उसका number nine three nine one. Let's go guys, यहाँ पर बुलाते हैं।
भाई भाई साहब कल आने वाला है क्या वो?
अबे आते ही होंगे गाइस, कॉल तो कर दिया, थोड़ी वेट करनी पड़ेगी शायद।
बे भाई साहब कल वो देख बे ट्रक आ रहा है।
अरे गाड़ी वाला आया, घर से कचरा निकालो। अरे फ्रैंकलिन भैया जल्दी से ट्रक में बैठ जाओ।
अबे क्यों बे?
भाई साहब कल तेरे को कचरा कह रहा है ये। <laughs>
अबे Shinchan तेरी ऐसी तैसी। अरे बताइए सर क्या करना है, किसको साफ करना है? अबे भाई किसी को मारने के लिए नहीं बुलवाया भाई, कचरा साफ करने के लिए बुलवाया है।
अरे डोले शोले दिखाकर अंकल ऐसे बात कर रहे हैं जैसे सच में आदमी को साफ करना होता है किसी को।
बे भाई साहब डॉन बंदों के सामने ये बातें नहीं चलती बे। मैं भाई साहब शहर का डॉन रहा हूँ, तुम लोग भाई साहब ऐसे बकवास मत किया करो। चलो चलो भाई साहब सफाई करो नीचे जाकर।
अरे क्या करनी है सर जल्दी बताओ।
भाई साहब कोई भाव नहीं देता मेरे को।
अबे यार नीचे यार घर पे करनी है, अंदर यार बहुत कचरा है। अरे आ जाओ जल्दी से, इतना टाइम नहीं है, दस मिनट में सारा साफ करके निकलना है। ओ तेरी की इतना गंद, अबे भाई सालों से घर नहीं घुसे क्या?
अरे यार अगर हम सालों से घर नहीं घुसे तो केला क्या कोई बंदर फेंक कर गया है यहाँ पे?
बे Shinchan ये बात तूने बहुत सही करी भाई साहब, तेरे को दस नंबर मिलेंगे।
अबे यार भाई पता नहीं गाइस सफाई कर भी देंगे या फिर नहीं। अरे चलो शुरू हो जाओ।
अरे फ्रैंकलिन भैया यार घर की सफाई करवाना कितना मुश्किल है।
हाँ अगर यही सफाई हमें खुद करनी पड़ जाती ना तो और मुश्किल हो जाता भाई साहब।
बे कल क्या हुआ?
कुछ नहीं हुआ मेरे को तो।
भाई शक्ल ऐसी बना रहा है जैसे तूने भूत देख लिया होता है।
अबे नहीं नहीं नहीं, भूत क्यों देखूंगा मैं, कोई भूत बात क्यों देखूंगा भाई मैं, मेरे को क्या भूत कौन सा दिखेगा?
अरे फ्रैंकलिन क्या कर रहा है यार? ओ हेलो शर्मा जी। अरे पड़ोसी की जान लेगा क्या?
अबे अगर पड़ोसी ऐसे हो ना जो लोगों की बातें सुनते हैं भाई छिप छिप कर, तो तो भाई उसको मैं आरपीजी से उड़ाता हूँ।
अरे यार बात नहीं सुन रहा था मैं।
तो क्या कर रहे हो बताओ जल्दी से, मुझे पता है आप बातें सुन रहे हो।
अरे तू एक हफ्ते से घर नहीं था ना?
हाँ नहीं था भाई, तो क्या हुआ?
अच्छा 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 अच्छा, और बता तू बढ़िया?
हाँ मैं बढ़िया, बहुत ज़्यादा बढ़िया। तू बता भाई शर्मा जी, काम वाम कैसा चल रहा तेरा?
अरे काम पूरा मस्त चल रहा, मतलब कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आ रही काम में। और बता तू क्या कर रहा है आजकल?
ओ भाई क्या कर रहा है तू वहाँ पे?
अरे हमारे गैराज का गेट तोड़ने लगे हैं।
अबे शर्मा जी भाई खुद का गैराज बनवा लो, बोल तो रहा हूँ, खुद का गैराज तो सालों से नहीं खोला होगा आपने।
अरे यार मैं खुलवा लूंगा वो तो। आ, कब अभी कितने दिन तक घर हो?
मैं अभी घर आ गया हूँ और मैं पूरी जिंदगी घर ही रहूंगा। अबे यार क्या बकवास सवाल पूछ रहे हो, कोई बात है तो बोलो।
अरे हाँ यार शर्मा जी हमें आप पर डाउट लग रहा है यार, आप ऐसे क्यों यार हमारे से ऐसे सवाल क्यों पूछ रहे हो?
अरे कुछ नहीं कुछ नहीं, मैं क्यों पूछूंगा कोई सवाल तेरे से। आ, तेरा ये <clears throat> पैसे क्या घर पे बुलाया किसी को?
अबे हाँ सफाई करने वालों को बुलाया है, बोल रहे थे अगर पड़ोसी ज्यादा तंग करता है तो उसको भी साफ करवा देते हैं।
अरे नहीं नहीं यार मैं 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 क्यों कुछ करूँगा। चलो चलता हूँ, कोई मदद चाहिए हो तो मत बुलाना, ठीक है? Okay bye. अरे यार ये खुलेगा कब?
अबे तुम फिर से वहां पर खड़े हो गए?
अरे सॉरी, वैसे ही खड़ा हो गया था। अरे यार इसकी यहाँ पर जब तक आंखें मेरी तरफ है ना, मैं कुछ नहीं कर सकता, थोड़ा सा ध्यान से काम लेना पड़ेगा।
अरे फ्रैंकलिन भैया ये शर्मा जी बहुत अजीब अजीब हरकतें नहीं कर रहे थे?
हाँ भाई अजीब हरकतें तो कर रहे थे भाई साहब। मेरे को लगता है भाई शर्मा जी को हम पे शक है कि हमने भाई साहब कुछ गलत आदमियों को घर बुलाया है। हाँ भाई शर्मा जी को क्यों शक होगा बे, मैं अपने दोस्तों को बुला कर गया था।
अरे हाँ, जो कि यार अपने घर पे गंद डालकर चले गए और आपको बोलकर गए कि हमने तो आपके लिए बहुत बड़ा सरप्राइज रखा है, और यार हमें सरप्राइज के नाम पर कुछ नहीं दिखा।
अबे लमार को झूठ बोलने की आदत बचपन से ही है यार, उसकी तो बातों में मैं ऐसे भी भरोसा नहीं करता। अबे क्या कर रहे हो भाई, केले अभी तक यहाँ पर पड़े हैं, केला नहीं उठाया गया तुमसे भाई, क्या सफाई कर भी रहे हो? पैसे क्या भाई साहब यहाँ पर मच्छर मारने के ले रहे हो मेरे से?
अरे सर इतना ज्यादा गंद डालोगे तो थोड़ा बहुत टाइम तो लगता है ना साफ करने में।
अबे यार अभी तक कुछ साफ नहीं किया मुझे लगता है तुमने भाई। और ये क्या तू झाड़ू लेकर खड़ा क्यों है भाई?
अरे देख रहा हूँ कहाँ से शुरू करूँ।
अबे कहीं से भी शुरू कर दे यार, पर जल्दी कर दे। और तू भाई साहब जल्दी खिड़कियाँ साफ कर। आए यार पैसे देकर भी आजकल काम करवाओ तो लोग बहुत ही स्लो काम करते हैं।
अरे यार फ्रैंकलिन भैया यार जब तक ये काम कर रहे हैं हमें गेड़ी ना मारे गाड़ी में, मेरा तो यहाँ पर खड़े रहने का मन भी नहीं कर रहा।
अबे हाँ यार तेरी बात तो बिल्कुल सही है यार, आजा भाई एक गेड़ी मार कर आते हैं भाई। ऐसे गाइस यहाँ पर घर में खड़े होकर कोई फायदा भी नहीं है यार इनके सामने। ऐसा करते हैं गाइस आइसक्रीम लेकर आते हैं। भाई साहब आइसक्रीम में चॉकलेट वाली खा कर आएंगे। चल बैठ जल्दी से भाई, फिर साफ करवाते हैं घर को भाई। सफाई करने में इतना टाइम जो लग रहा है भाई, तो थोड़ा बहुत तो गाइस हमें भी चिल चाहिए जिंदगी में।
अरे फ्रैंकलिन भैया वैसे आपको भी एक कूड़े वाला ट्रक ले लेना चाहिए यार।
वो क्यों मैं?
क्योंकि यार कूड़ा कूड़े वाले ट्रक में ही अच्छा लगता है।
अबे भाई गाड़ी से बाहर फेंक दूंगा मैं। कल भाई साहब Shinchan कभी कभी ऐसी बातें कर लेते ना जिससे मैं बिल्कुल सहमत होता हूँ। अबे भाई सच में बता रहा हूँ, दोनों को ना भाई, दोनों के खोपड़े भाई खोल कर ना अपने घर पे रखूंगा भाई, वो भी शो पीस में। मैं भाई साहब तेरे घर पे शो पीस भी है?
अरे नहीं यार, इनके घर में केले के छिलके हैं यार, जो कि घर में एंटर होते ही दिखते हैं।
अबे करवा रहा हूँ ना मैं उनको साफ भाई, ऐसे ही मेरे पीछे लगे हुए हो भाई, ऐसी बकवास पे बकवास मरवा लो जितनी मरवानी है भाई। ढंग की बात कभी जिंदगी में नहीं की होगी तुमने। जब देखो भाई फालतू खा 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 करते रहते हैं। स्कूल वूल जाओ भाई, थोड़ा जिंदगी में पढ़ो लिखो भाई, ऐसे बकवास कर कर घर नहीं चलते भाई साहब। इस उम्र में घर चलाना भी किसको है कल
अरे हाँ, जब पापा बनेंगे चलाएंगे।
अब यार इनसे गाइस बकवास करनी ही बेकार है।
अबे ओ यही खोलना है क्या? अरे हाँ हाँ हाँ, थोड़ा स्लो बोल, अभी तो वो घर पे नहीं है पर कभी भी आते होंगे। तूने देख लिया ना क्या है ये? अरे हाँ दिख गया, गैराज का डोर है, खोलना है किसी का। पर ये बताओ तुम ऐसा काम करवाने क्यों जा रहे हो हमसे? चलो हम तो इसके पैसे ले लेंगे अच्छे खासे। अरे यार तू जितने मर्जी पैसे ले लेना, मैं देने को तैयार हूँ, बस हमारा ये काम कर दे। अरे ऐसा क्या है इसके अंदर? अरे जो तुझे जितना बोला उतना करना भाई, ऐसे फालतू के सवाल मत पूछ। और हाँ इतना बता दूं, इसमें जो चीज है ना वो तो मेरे को ही पता है, जो इस घर में रहते हैं मुझे लगता है उनको खुद नहीं पता। अरे क्या बात है, ऐसा भी होता है? अरे हाँ यार, ये हफ्ते के लिए घर से गायब थे तो मैंने कुछ ऐसी चीजें देखी हैं जो इन्होंने नहीं देखी, समझा? अरे चलो कोई बात नहीं। तो तुम ये कह रहे हो कि जब ये हफ्ते के लिए घर पे नहीं थे तो इनके गराज में पता नहीं क्या हो गया ना? अरे यार इतने सवाल मत पूछ, तुझे बोला है ना खोल देगा। अरे खुल जाएगा, जब तक मेरा भाई मेरे साथ है खोल देगा।
क्यों भाई? अरे खोल डालेंगे खोल, एक सेकंड में खोल डालेंगे। अरे तुम्हारा भाई तोतला है क्या? अरे हाँ थोड़ा तोतला है पर हाथ बिल्कुल सही चलते हैं उसके। अरे चलो यार मैं तुम लोगों के साथ इतनी देर खड़ा नहीं हो सकता, जब ये काम हो गया बता देना, मैं घर पे बैठा अखबार पढ़ने की एक्टिंग कर रहा हूँ। अरे यार ये कितना मुश्किल होता है यार ऐसे काम करवाना भी, पर जैसी हो जाएगा ये काम शर्मा तू तो माला माल हो जाएगा।
बे भाई साहब कल यार क्या आइसक्रीम थी बे, वेनिला वाली अच्छी थी बे।
अरे क्या यार बेकार सी चॉकलेट वाली खिला दी मेरे को यार, एकदम यार ऐसी लग रही थी जैसे पता नहीं कितने सालों में फ्रिज में पड़ी हो।
अबे अब तुम्हें आइसक्रीम खिलाऊं तो प्रॉब्लम, ना खिलाऊं तो प्रॉब्लम। भाई साहब कल जो तू खा रहा था ना वो स्ट्रॉबेरी वाली वो बढ़िया थी।
अरे वो आ रहे हैं, अबे वो आ रहे हैं, जल्दी निकल यहाँ से, अबे जल्दी आ जा, आ रहे हैं वो।
अरे फ्रैंकलिन भैया यार मुझे लगता है उनसे कचरा साफ ही नहीं होगा एक, एक दिन में।
अबे यार Shinchan अब तो मेरे को भी यही लगने लग गया है कि मुझे खुद ही कुछ करना पड़ेगा अब तो। भाई साहब इनसे कुछ ना होगा कल तू ही कर भाई साहब, जाकर सफाई कर बे, जाकर फर्श को चाट। आवे चुप कर यार, फर्श को चाट। आओ तेरी की भाई, चलो कम से कम गाइस यहाँ पर घर की एंट्रेंस में तो साफ कर दिया। अबे वाह भाई क्या हुआ, हो गया क्या?
अरे बिल्कुल चकाचक हो गया, एक बार देखो तो।
अबे कितना चकाचक हो गया देखो तो। ओ तेरी की भाई, हाँ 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 गाइस हाँ सारी अब मेरे को।
अरे फ्रैंकलिन भैया मतलब यार आप इतने दिनों से यार बिना सांस के जी रहे थे।
भाई साहब इसकी तो शादी नहीं हुई भाई, इसकी सांस कैसे आ जाएगी? अबे यार कितनी मर्जी बकवास करवा लो। अबे बढ़िया कर दिया यार, काम तो बढ़िया किया यार, ऐसे मैं तुमको कुछ बोल नहीं सकता।
अरे बिल्कुल यार बढ़िया काम करता हूँ मैं। अब जल्दी से यार उसका वो चाबी वाबी दे हमें, एंड में उसको साफ कर कर चलते हैं।
किसको साफ करना है बे?
अरे पूरा घर साफ किया है तो कम से कम गैराज तो साफ करवा लो।
अबे हाँ गैराज भी साफ कर दे। ओ हाँ भाई सु, सुना भाई मुझे दिमाग भी नहीं आया था, इतना गाड़ी को अंदर बाहर करता हूँ वहां से तो भाई इतना ज्यादा कचरा फैल जाता है उसमें, कभी कभी Shinchan बिस्किट के पैकेट गिर देता है। आ जा आ जा खोल देता हूँ भाई, जैसे ही मैं यहाँ पर आता हूँ ये खुल जाता है कभी कभी।
अरे फ्रैंकलिन भैया खोलो खोलो यार इसको जल्दी से साफ करवा लो।
भाई साहब क्या हुआ बे, खुल नहीं रहा क्या? ओ हेलो भाई क्या हुआ? अबे खुल जा सिम सिम ओ। बे भाई साहब कल तेरे को क्या लगता है बे ये मंत्र से नहीं खुलता? अबे यार ये तो खुल जाता था, इसको क्या हो गया? ओ हेलो, अबे गैराज फंस गया क्या? भाई साहब कल मेरे को लगता है किसी मैकेनिक को बुलवाना पड़ेगा। अबे यार मैकेनिक को क्यों बुलवाना पड़ेगा यार, अपने आप खुलेगा भाई, ऐसे कैसे नहीं खुलेगा? ओ खुल जा भाई खुल जा, तेरी की खुल जा।
अरे सर नहीं खुल रहा तो जाए क्या हम, इतना टाइम नहीं है यार, इसको साफ कर लेना।
अबे यार भाई पता नहीं खुल जाता था यार ये। अबे यार
अरे चलो बाकी घर तो साफ कर दिया आपका, नाइन्टी परसेंट तो काम हो ही गया।
हाँ चलो ये भी सही है।
अरे फ्रैंकलिन भैया छोड़ो यार, गैराज किसी और दिन करवा लेंगे।
अबे तू है कहाँ जहाँ से बोल रहा है?
अरे ये लो सामने आ गया, अब बोलो।
अबे यार ये गैराज नहीं खुल रहा है भाई, खराब हो गया लगता है इसका गेट यार।
अरे चलो सर थैंक यू हमें काम देने के लिए, चलते हैं।
अबे हाँ चलो बाय भाई, कोई बात नहीं। गाइस यार अच्छा भला गैराज भी साफ हो जाना था, वो इसके चक्कर में हुआ नहीं भाई, पता नहीं डोर को गाइस क्या हो चुका है। मेरे साथ गाइस हमेशा गलत टाइम में गलत चीजें ही होती हैं। भाई साहब कल एक दिन बता दे जिस दिन तेरे साथ कुछ सही हुआ हो। अबे वही तो एक दिन ढूंढ रहा हूँ भाई, कोई एक दिन ऐसा है ही नहीं जिस दिन कुछ ठीक हुआ हो भाई, हमेशा कुछ ना कुछ भाई।
जिंदगी में चलता ही रहता है यार। मेरे साथ तो गाइस पता नहीं ऐसा क्यों होता है।
भाई साहब चल यार कलुए, हमारे रिश्तेदार भी चले गए।
क्या बकवास कर रहा है भाई, कूड़े वाले हमारे रिश्तेदार थे।
अरे फ्रैंकलिन भैया यार मेरे घर में जो चार पाँच घंटे रह लिया ना तो यार मेरा तो उनके साथ यार दिल से लगाव हो जाता है।
वाह Shinchan कितनी बढ़िया बातें करता है ना भाई, इतनी बढ़िया बातें कभी काम भी कर लिया अगर बढ़िया वाला भाई, थोड़ा दिमाग लगा लिया कर।
भाई साहब कल तेरे को क्या लगता है भाई लात मारकर इस लोहे के दरवाजे को तोड़ देगा या फिर खोल देगा?
अबे यार रुको भाई, ऐसे कैसे नहीं खुल रहा, खुल जा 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 खुल जा।
अरे फ्रैंकलिन भैया छोड़ो, आपसे ना होगा।
अबे छोड़ भाई, इतना ज़्यादा भाई किसी और दिन करवा लेंगे, और कोई काम नहीं है क्या मेरे को ज़िंदगी में, इसी के पीछे थोड़ी लगा रहूंगा।
भाई साहब कल तू हार बहुत जल्दी मान लेता है।
अबे तो क्या करूं भाई, इसके साथ माथा थोड़ी फोड़ूंगा यार, अंदर बैठ कर थोड़ा आराम करता हूँ यार सबसे पहले गाइस ज़िंदगी में। आ, इसको देख लेंगे भाई, अगले महीने ठीक करवा लेंगे। वैसे भी कौन सा इसके अंदर मैं गाड़ी वाड़ी खड़ी करता हूँ, कुछ नहीं करता गाइस मैं इसके अंदर, तो वैसे भी इसको ठीक करवाने का कोई फ़ायदा नहीं है।
अरे फ्रैंकलिन भैया कितनी सुस्ती है ना आपको यार।
मुझे तो बहुत सुस्ती पड़ती है भाई, मेरे को 24 घंटे नींद आती है। देखो गाइस तभी तो मैं अपनी आंखों में ये लगा कर रखता हूँ ग्लासेस, क्योंकि कोई मेरी आंखें देख लेगा तो वो बोलेगा भाई क्या हुआ, सोता ही रहता है क्या पूरी जिंदगी, मतलब नी, नींद ही आती रहती है क्या तेरे को। क्योंकि भाई अगर मैं बारह घंटे भी सो जाऊँ ना गाइस दिन में, फिर भी मुझे नींद आएगी। पता नहीं भाई मैं कैसा हूँ, बट कोई बात नहीं। देखो गाइस अब ये घंटा नींद लेने के बाद ही मैं ठीक होऊंगा, क्योंकि भाई आज तो भाई सुबह से पता नहीं क्या घूम रहा हूँ इधर उधर, इतना कचरा देखकर वैसे भी दिमाग खराब हो गया था, ऊपर से मैं आया इतनी दूर से हूँ।
अरे हम भी तो आपके साथ ही थे, आप अकेले थोड़ी थके हो, हमको भी थकान होती है।
हाँ फिर तुम भी सो जाओ, तुमको कौन सा मना किया है।
भाई साहब कल हम दोनों तो गाड़ी में ही सो गए थे बे, गाड़ी तू चला रहा था भाई, उठना तो तेरे को था।
अबे यार क्या है यार गाइस, ये गाड़ी चलाने वालों को हम हम तीनों में से एक आधे और बंदे को गाड़ी चलानी आती तो मजा ही आ जाता। ये तो भाई ठोक देता है बहुत ज़्यादा, तो इसको देना भाई फ़ायदा भी नहीं है, और ऊपर से चिरकुट सा आया भी।
अरे लगता है चले गए। अब बिना कोई भी मोमेंट वेस्ट किए अपने काम को अंजाम देना है, समझा? आजा जल्दी से, आजा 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 आजा, जल्दी जल्दी जल्दी। इस बार तो इसको खोल डालेंगे। तू यहाँ से कर, मैं वहां से करता हूँ। खोल कर देते हैं जल्दी से, पैसे लेकर गायब होंगे। अरे यार ये लोगों से कुछ होगा भी या नहीं? अरे पता नहीं यार, खड़े इतनी देर से यहाँ पर क्या कर रहे हैं। अरे जल्दी कर लो इसका कुछ, इससे पहले पहले कि यार उसको पता लग जाए यार। इतने ज़्यादा बढ़िया बंदे डाले हैं यार, सबसे बढ़िया लॉस सैंटोस के आदमी बट डाले हैं यहाँ पे, फिर भी इनसे काम नहीं हो रहा।
अरे यार बोर हो गया हूँ यार। अरे चलो यार फ्रैंकलिन भैया को कहता हूँ यार चावल बना लो यार, थोड़े से चावल ही खा लेते हैं, थोड़ा सा यार मन ठीक हो जाएगा। पता नहीं यार जब से वो आइसक्रीम खा कर आया हूँ यार मन में और ही यार थोड़ा सा खराबी खराबी सी हो गई है। अरे चौप, अरे तू भी नहीं सोया?
मैं भाई साहब Shinchan तेरे को कुछ जलने की भाई खुशबू आ रही है?
अरे कुत्ते वाली नाक तेरी लगी हुई है, मेरी नहीं है, जो मुझे भी इतनी दूर की यार स्मेल आएगी।
मैं भाई साहब फिर तेरे पास इंसानों वाली नाक तो है ना, थोड़ा बहुत तो कुछ आता होगा।
अरे इस वक्त तो मुझे यार तेरी ये डॉग फूड की खुशबू आ रही है। वो छोड़ यार, कुछ है क्या खाने को यार? अरे फ्रैंकलिन भैया चावल वावल बना लो यार, कुछ कर लो।
अरे अरे कुछ कर लो यार, नींद नहीं आ रही। अरे फ्रैंकलिन भैया, ओ हेलो, अरे यार ये तो सो गए हैं।
भाई साहब यार Shinchan सच में कुछ जल रहा है यार।
अरे यार मेरा दिमाग जल रहा है गर्मी से, ऊपर से यार कुछ खाने को नहीं मिल रहा। अरे यार अगर किसी ने मेरी बात ना सुनी तो अकेले कुछ यार यहाँ पर लेकर भाग जाऊंगा गाड़ी वाड़ी। अरे अरे क्या बात है यार, फ्रैंकलिन भैया ने बंदे लगवा भी दिए ठीक करवाने को। मुझे तो कह रहे थे कि एक महीने के बाद देखेंगे कौन सा कोई काम आता है गैराज। अब देखो खुद बंदे लगा कर रखे हुए हैं। अरे अंकल क्या हुआ है यार गैराज को, बताओ तो।
ओह शिट यार, ये कहाँ से आ गया? अरे बेटा कुछ कुछ नहीं, बस ठीक हो जाएगा।
अरे अंकल यार जल्दी से ठीक करो यार, फ्रैंकलिन भैया ने आपको इतनी जल्दी बुला कैसे लिया, मैं तो ये सोच रहा हूँ।
अरे बेटा वो कॉल किया था ना, कह रहे थे गैराज खराब है।
अरे हाँ हाँ खराब है। अरे फ्रैंकलिन भैया ने सपने में यार कॉल कर दिया। अरे फ्रैंकलिन भैया सपने में चलते हैं क्या यार, मेरे सामने वो सोए थे, उसके बाद कॉल कर कर इनको बुलवा भी लिया ठीक करवाने को गैराज को, और खुद सो रहे हैं आराम से। अरे यार फ्रैंकलिन भैया जब दो आदमी यार काम में बुलवाए होते हैं तो खुद सोते नहीं हैं, खड़े होकर काम देखते हैं उनका।
मैं कौन सा काम?
अरे फ्रैंकलिन भैया गैराज ठीक करवा रहे हैं यार।
भाई साहब उसने तो बोला था भाई एक महीने के बाद करवाएंगे।
अरे देख ले यार ऊपर दो आदमी लगे हुए हैं काम करने, और ये फ्रैंकलिन भैया को देख लो घोड़े बेचकर सो रहे हैं। अरे यार फ्रैंकलिन भैया अगर गैराज ठीक करवाना ही है तो थोड़ा खुद भी खड़े हो जाओ उसके सामने, उनका काम तो देखो क्या कर रहे हैं, अगर कुछ गलत कर दिया तो।
Shinchan कौन से नशे कर कर बैठा है भाई, क्या क्या बकवास कर रहा है?
अरे बकवास मैं नहीं, आप कर रहे हो। आपने तो बोला था मेरे को गैराज ठीक करवाना नहीं है, अब यार खुद ठीक करवा रहे हो।
अबे कौन सा गैराज है?
अरे हमारा गैराज जिसका दरवाजा नहीं खुल रहा यार, आप ठीक करवा रहे हो उसको ना।
हाँ भाई ठीक करवाना है, करवा लूंगा, कोई नहीं।
अरे क्या करवा लूंगा, दो आदमी खुद ठीक कर रहे हैं।
क्या बात है भाई, मेरी इतनी फिक्र किसको है भाई?
अरे क्या मतलब फिक्र किसको है, आपने नहीं बुलाया क्या वो?
अबे तेरे को लगता है भाई मैं किसी को फ़ोन करने लायक था भाई? सोया पड़ा था मैं।
अरे तो हमारा गैराज फ्री में कौन ठीक कर रहा है?
अबे करने देना यार, फ्री में भाई पहली बार मेरा कोई काम कर रहा है।
अरे फ्रैंकलिन भैया पर मैंने तो सुना था यार कि दुनिया में फ्री का कुछ भी नहीं है।
हाँ सुना तो तूने ठीक ही था। अबे हाँ यार गाइस फ्री का भी कुछ नहीं है भाई, ये क्या चल रहा है?
अरे कैसे उठे हो यार?
ओ हेलो भाई क्या चल रहा है? बे भाई साहब मेरे को लगता है ना ये ये जाम वाम हो गया है, इसके अंदर थोड़ी सी और भाई साहब ये वेल्डिंग वाली ना लगाकर भाई साहब थोड़ा गर्म करना पड़ेगा। और कलुए कभी कभी तू घर में काम अच्छे करवा लेता है। ओ हेलो भाई कौन हो तुम दोनों, और ये फ्री में क्या भाई सेवा कर रहे हो?
अबे मारेगा यार। अरे हेलो फ्रैंकलिन सर, कैसे हो?
हाँ मैं तो बढ़िया हूँ, मेरे से हाल चाल बाद में पूछना, ये क्या हो रहा है?
अरे आपका गैराज ठीक कर रहे हैं हम।
हाँ वो तो मेरे को भी दिख रहा है, पर क्यों?
अरे क्योंकि खर, खराब है ये तो ठीक कर रहे हैं।
ओ हेलो टकले, सर पे बाल नहीं है इसका मतलब ये थोड़ी अकल भी नहीं है दिमाग में। मैंने कब बोला इसको ठीक करने को, और मैं तो जानता भी नहीं हूँ किसने भेजा है तुमको।
अरे आ, आपके शुभ चिंतक ने भेजा है।
मेरा शुभ चिंतक कौन है यहाँ पे?
अरे फ्रैंकलिन भैया कोई आपके लिए भी चिंता करता है?
क्या पता भाई मेरे लिए कोई चिंता करता हो। अबे कौन हो बताओ?
अरे बोल तो रहे हैं आपके शुभ चिंतक।
अबे और शुभ चिंतक के लगे, मैं इतना पागल नहीं हूँ जो मेरे को पता ना हो भाई साहब, जल्दी बता दो। ये बंदूक देख रहे हो, नहीं तो दोनों की खोपड़ी में जाएगी।
अरे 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 गोली मत चलाना सर, हम तो काम करते हैं किसी के लिए।
हाँ किसके लिए काम करते हो अब जल्दी बताओ। भाई साहब कौन है ये?
अरे वो वो वो, वो, वो बस हम आपको ये बता सकते हैं कि उन्होंने हमें आपका ये गैराज खोलने का दिया था ऑर्डर।
गैराज खोलने का ऑर्डर? भाई साहब क्यों?
अरे क्योंकि उनको कुछ चाहिए।
क्या चाहिए उनको?
अरे पता नहीं वो।
अबे भाई साहब क्या मेरे साथ गेम्स खेल रहे हो क्या? इतना भाई साहब वेला दिखता होगा मैं तुम दोनों को। भाई साहब तेरी तो बोलेगा ये नहीं, तू बोल बोल भाई साहब। भाई साहब कल तू भाई साहब रेसलिंग अच्छी कर लेता है बे। इनकी ऐसी तैसी बात बता किसके लिए काम करता है?
अरे फ्रैंकलिन भैया मार मार कर कीमा बना दोगे तो कोई कैसे बोलेगा?
ये तो बोलेगा, क्यों नहीं बोलेगा? बता बता भाई साहब किसने भेजा तेरे को भाई? फ्री में काम तो कोई नहीं करता भाई। मैं कल भाई साहब गंजे को मार मार कर और गंजा कर दिया। अबे भाई बोल बे, बोलता क्यों नहीं है? भाई साहब कल ये नहीं बोलेगा।
अरे मैं नहीं बताऊंगा।
बे तेरी तो कैसे नहीं बताएगा बे?
अरे फ्रैंकलिन भैया यार बहुत ही ज्यादा तगड़े हैं यार, इनको यार इन, इनका मुंह खुलवाना बहुत मुश्किल है।
मुंह नहीं खोलेंगे तो भाई साहब यहाँ पर सोकर भाई साहब अपनी जिंदगी काटना, ठीक है? मुंह नहीं खोलना ना तो सो जाए यहाँ पे, यहाँ पे ज्यादा अच्छा लगता है। ले भाई साहब कल यार ऐसा क्या हो रहा है भाई साहब, किसने ये काम दिया फिर? अबे मैंने तो नहीं दिया भाई साहब। तो किसी को अपना गैराज क्यों खुलवाना है? अबे यार गाइस रुको, ये गैराज अचानक से बंद हो गया है, कुछ लोग इसको खोलने आ रहे हैं। मैं क्या है इसके अंदर?
अरे फ्रैंकलिन भैया यार इसका पीछे एक डोर था यार, वो खोल कर देख लो।
ओ हाँ भाई वो खोल लेता हूँ यार, एक सेकंड गाइस, ये दरवाजा खोलकर भाई साहब चलते हैं। अबे यार ये भी ये भी बंद है क्या? अबे यार फंस गए यार अब तो।
अरे यार एक ढंग से ये काम नहीं हुआ तुम लोगों से यार, यहाँ पर लेट कर मेरा पूरा प्लान चौपट कर दिया यार। अरे यार ये गैराज खुलवा दो कोई। अरे
अरे यार फ्रैंकलिन भैया मेरे को ये बताओगे कि आप ये कर क्या रहे हो यार हमसे बिना पूछे?
बे भाई साहब कलुए बे तेरे को दरवाजा खो फोड़ने का प्लान कहाँ से मिला? अभी अभी मिला है बे। भाई साहब बे इतने सारे बॉम्ब डालेगा तो दरवाजा टूट ही जाएगा, वही तो करना है।
अरे चो भाग जाए यार यहाँ से, फ्रैंकलिन भैया का दिमाग यार सरक गया है।
भाई साहब कल तू तोड़ रहा है क्या दरवाजा? अबे अब तो मुझे देखना है इसके अंदर ऐसा है क्या। एक दो तीन, भाई साहब तेरी खुल गया लगता है भाई। गाइस लगता है भाई हमारा काम हो चुका है। ओ तेरी की, देखा भाई ऐसे खोलते हैं दरवाजों को। लेट्स गो गाइस, अब जाकर देखा तो जाए इसके अंदर है क्या। ओ तेरी की भाई दरवाजा खुल चुका है। ओ what is this guys?
अरे फ्रैंकलिन भैया लैम्बोर्गिनी।
अबे बिल्कुल भाई साहब कल तेरे गैराज में इतनी महंगी गाड़ी खड़ी है और तुझे नहीं पता? ओ भाई गाइस लैम्बोर्गिनी, अबे गाइस असली की लैम्बोर्गिनी यार। ओ भाई गाइस यार ये लैम्बोर्गिनी हमारे गैराज में क्या कर रही है? ओ भाई इतनी महंगी लैम्बोर्गिनी हमारे गैराज में। ओ गाइस इंटीरियर देखो इसका। अबे भाई अच्छा अब समझा। भाई साहब क्या हुआ? अबे यही है वो सरप्राइज जिसकी लमार बात कर रहा था।
अरे मतलब लमार अंकल ने हमारे लिए ये सरप्राइज रखा था। अरे क्या सरप्राइज है।
और इस सरप्राइज के बारे में पक्का किसी को पता लग गया होगा, तभी भाई हमारा गैराज को खोलने के भाई तरीके ढूंढ रहा था कोई।
मैं भाई साहब कल फिर ये दोनों भाई साहब किसके लिए काम कर रहे थे?
अबे वो तो मेरे को नहीं पता भाई, ये गैराज गाइस अब खुल जाना चाहिए वैसे। बिल्कुल गाइस जैसे मैंने सोचा था खुल गया। ओ तेरी की भाई लैम्बोर्गिनी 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 भाई, ओ तेरी की गाइस सच में यार ये गाड़ी की गाइस यहाँ पर कोई भी यहाँ पर रीस नहीं है भाई। क्या गाड़ी है यार, ये लमार ने मेरे लिए दी यार। अबे उसको पता था गाइस ये मेरी ड्रीम कार है यार। वाह यार गाइस, एक लाइक गाइस लमार के लिए भाई।
अरे नहीं यार, इनको पता लगी गया इसके बारे में। अरे मैंने इतने ध्यान से देखा था यार उस बंदे को गाड़ी अंदर रखते हुए, सोचा कि ये गाड़ी मैं चोरी करूंगा, पर यार ये इसकी तो सारा प्लान ही चौपट हो गया।
अब यार गाइस लैम्बोर्गिनी की मेरे हिसाब से भाई कोई भी कंपैरिजन नहीं है भाई मेरे दिमाग में तो इसका। एक सेकंड भाई, अबे इधर आ जाओ शर्मा जी भाई साहब, इधर आ जाओ, इस बार भाई मैं छोड़ूंगा नहीं।
अरे क्या हुआ यार, मैं तो नई गाड़ी देख रहा था।
इधर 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 जल्दी से।
अरे क्या हुआ फ्रैंकलिन?
तुमने ही भेजा था ना इन दोनों को?
अरे नहीं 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 नहीं, मैं क्यों भेजूंगा?
नहीं भेजा था तुमने?
अरे नहीं नहीं नहीं, मैं कौन सा पड़ोसियों के घर पे नजर रखता हूँ यार, मुझे क्या पता था तुम्हारे गैराज में इतनी महंगी गाड़ी खड़ी है। ही ही ही।
हाँ हाँ तुम्हें कहाँ पता था, तुम्हें तो कुछ पता भी नहीं होता। तूने भेजा था या नहीं?
अरे भेजा था, अरे मैंने भेजा था यार। अरे अरे छोड़ दे यार फ्रैंकलिन यार।
अबे भाई इतनी बकवास भाई, मुझे पहले ही बता देता, चोरी करने का प्लान था मेरी गाड़ी को।
अरे यार मुझे लगा कि तुम्हें पता नहीं तो मैं ही उठा लेता हूँ इसको।
अबे भाई बिल्कुल भी शर्म वरम है नहीं ना भाई साहब, जाकर अपने घर पे चोरी करो जो करना है।
अरे यार माफ कर देना यार। अरे भागो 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 भागो। अरे आज के बाद पड़ोसियों के घर पे तो चोरी क्या, घर पे घुसने का भी मतलब कोशिश नहीं करूंगा। अरे भाग जा यार जल्दी से, अगर और मार नहीं खानी बे।
अरे अच्छा तो वो शर्मा जी थे जिन्होंने ये सब कुछ करवाया।
अबे भाई बट गाइस लमार ने जो हमें गिफ्ट दिया है वो बहुत ही ज्यादा मस्त था। अबे जल्दी से बैठो यार, एक गेड़ी तो बनती है।
अरे फ्रैंकलिन भैया चलो चलो चलते हैं जल्दी से।
बे भाई साहब कल यार अब आया ना मजा।
गाइस यार लमार ने हमें क्या गिफ्ट दिया है भाई, बहुत ही ज्यादा मजा आएगा गाइस इस गाड़ी को यहाँ पर ढूंढ के। मतलब भाई वो खुद यार सरप्राइज दिखा नहीं सकता था भाई, इतना ज्यादा दिमाग खराब करवाया। बट जो भी है एट द एंड गाइस गाड़ी बहुत ही ज्यादा मस्त है। आप सब लोग बताओ यार इस गाड़ी को 10 में से कितना रेट करोगे? येलो कलर गाइस हमारे चैनल के साथ मैच हो रहा है और भाई Shinchan की ड्रेस के साथ भी एंड भाई और गाड़ी भी बहुत मस्त है। तो हाँ यार गाइस 10 में से इस गाड़ी को कितनी रेटिंग दोगे comment सेक्शन में जरूर बता देना। बाकी अगर आप सब लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी हो
तो यार गाइस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।
हाँ गाइज, और हम मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गाइज जय हिंद एंड वंदे मातरम।
बे भाई साहब टाटा बे।